Hello students, welcome to my YouTube channel. Please subscribe this channel, like and share this video. आज हम अल्कोहल पार्ट 29 लेके आए हुए हैं। इसमें हम ग्लिसरॉल के केमिकल प्रॉपर्टी में हम रिएक्शन विद एसिटिल क्लोराइड बताएँगे कि ग्लिसरॉल जो है एसिटिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करके कौन से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन करता है। तो glycerol react with acetyl chloride to form glyceryl triacetate. Glycerol जो है एसिटिल क्लोराइड के एसिटिल क्लोराइड के साथ रिएक्शन करके ये जो है ग्लिसरॉल ट्राई एसीटेट का फॉर्मेशन करता है। इसमें एसिटिल क्लोराइड के स्थान पे अगर एसिटिक एनहाइड्राइड है तो भी जो है हमारा ग्लिसरॉल, ग्लिसरॉल ट्राई एसीटेट का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो हम देखते हैं रिएक्शन को। ये देखिए ग्लिसरॉल है, ये हमारा ग्लिसरॉल है। अब इसे three molecule of acetyl chloride reaction करेंगे तो ये देखिए यहाँ पे C L O C C H three उल्टा लिख रहे हैं हम, C L O C C H three, यहाँ पे भी C L O C C H three. तो ये देखिए वास्तव में ये क्या है, ये जो है C H three C O C L है, ये एसिटिल क्लोराइड है, ये एसिटिल क्लोराइड है और ये जो है रिएक्ट कर रहा है थ्री मालिक, यहाँ पर हम लिखेंगे three molecule of acetyl chloride. अब ये देखिए यहाँ पे एच है इसका और यहाँ पे सी एल है, एक एच सी एल ए निकल जाएगा, यहाँ पे एच है और यहाँ पर जो है सी एल है, एक एच सी एल ए निकल जाएगा, यहाँ पे भी जो है ए एच है और ये जो है सी एल है। तो three molecule of H C L इसमें से आउट हो गए। और ये देखिए यहाँ से ये जो है C H three C O जाके यहीं डायरेक्टली अटैच हो जाएगा, ये भी C H three C O जाके यहीं डायरेक्टली अटैच हो जाएगा, ये भी C H three C O जाके डायरेक्टली यहीं पर अटैच हो जाएगा। तो ये किसका फार्मूला होगा, C H two O O C C H three, ये भी जो है C H O O C C H three, ये भी C H two O O C C H three का फॉर्मेशन हो जाएगा। तो इसको हम देखिए जब हीट करेंगे तभी रिएक्शन होगा।
और इस तरीके से ये जो है देखिए क्या बनेगा, C H two O O C C H three, C H O O C C H three, ठीक। तो इस तरीके से ये होगा और ये जो है C H two O O C C H three का फॉर्मेशन हो गया। और यहाँ जो है बगल में थ्री एच सी एल और ये हमारा हो गया ग्लिसरॉल ट्राइएसीटेट, ग्लिसराइल ट्राइएसीटेट का फॉर्मेशन हो गया। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ। नेक्स्ट रिएक्शन इसका क्या है, ऑक्सीडेशन है। इसका नेक्स्ट रिएक्शन क्या है, ऑक्सीडेशन है। कि हम जो है ग्लिसरॉल का ऑक्सीडेशन कराएंगे तो क्या बनेगा। तो देखिए ग्लिसरॉल का जब हम ऑक्सीडेशन कराते हैं तो इसमें glyceraldehyde, glyceric acid, tartaric acid, mesoxalic acid और डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन का फॉर्मेशन होता, होता है। डिफरेंट वे में जो है रिएक्शन होता है। तो हम यहाँ से देखिए ऑक्सीडेशन स्टार्ट करते हैं। तो इसका हम ऑक्सीडेशन देखते हैं। यहाँ पर देखिए हमने ग्लिसरॉल ले लिया, C H two O H C H O H C H two O H. यहाँ में हमने ग्लिसरॉल ले लिया। ये डिफरेंट, अब इसको देखिए डिफरेंट वे में रिएक्शन हम करा रहे हैं। देखिए अब जो है यहाँ पे हम ऑक्सीडेशन कराएंगे। देखिए ऑक्सीडेशन में होता क्या है कि इसमें एच टू ओ निकलेगा, एच टू ओ माइनस होगा और ऑक्सीजन वहीं पर जाके जुड़ेगा। और फिर जो है अगर यहाँ पे एच टू ओ नहीं है तो वहीं पर ऑक्सीजन जाके जुड़ जाएगा। इसी तरीके से जो है ऑक्सीडेशन होता है। तो यहाँ पर देखिए एच टू ओ है, यहाँ पर इस पोजीशन पे जो है यहाँ से हम ऑक्सीडेशन करा रहे हैं। ऑक्सीडेशन किसी भी इसके तीनों कार्बन में से किसी भी कार्बन पे हो जाता है या तीनों पे ही एक साथ हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले हम यहीं से स्टार्ट करते हैं। ये देखिए यहाँ एच टू ओ है, यहाँ जो है ऑक्सीडेशन हो रहा है, ऑक्सीजन जुड़ेगा, एच टू ओ निकलेगा, सी ओ एच हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हो गया सी ओ एच या सी एच ओ, इसको ग्लिसरल्डिहाइड, इससे जो है ग्लिसरल्डिहाइड का फॉर्मेशन होगा।
ये जो है ग्लिसरल डिहाइड का फॉर्मेशन हो गया, ग्लिसरल डिहाइड। अब इसके बाद फिर हम ऑक्सीडेशन कराएंगे। यहाँ पर ऑक्सीडेशन हम निशान लगा सकते हैं, यहाँ पे भी ऑक्सीडेशन का निशान लगा सकते हैं। ऑक्सीडेशन कराएंगे, ये देखिए ग्लिसरल डिहाइड है। अब इसका हम जो ऑक्सीडेशन करा रहे हैं यहीं पे करा रहे हैं, तो ये हमारा हो जाएगा C H two O H C H O H और ये जो है हमारा हो गया सी ओ टू एच। तो ये हमारा ग्लिसरिक एसिड बन गया, ग्लिसरिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया। फिर हम यहाँ पे ऑक्सीडेशन कराएंगे इसके इस वाले कार्बन पे, यहाँ पे हो चुका है। अब अब यहाँ पे कराएंगे तो यहाँ से एच टू ओ माइनस होगा और ओ जाके यहीं पर जुड़ जाएगा। तो इस तरीके से जो है, या यहाँ ना करा करके सबसे पहले यहाँ पे कराएं, सबसे पहले ये दोनों वाले रिमूव होते हैं। तो यहाँ पर देखिए ये एच टू ओ है, ये निकलेगा और जो है यहाँ से जो है ऑक्सीजन जुड़ जाएगा। तो ये इस तरीके से जो है, अब देखिए ऑक्सीजन जुड़ रहा है, अब फिर एक ऑक्सीजन जुड़ेगा, यहाँ पे एक ऑक्सीजन जुड़ेगा। तो ये जो है, जैसे मान लीजिए थोड़ी देर के लिए अब अगर अगर हम रिएक्शन को स्टार्ट करना चाहें तो ये बनेगा जो है, अब यहाँ यहाँ ऑक्सीजन हो गया तो ये हो गया C O H C H O H और ये जो हो गया सी ओ टू एच हो गया। अब फिर इसका ऑक्सीडेशन कराएंगे तो ये हो जाएगा C O two H C H O H और यहाँ पर भी सी ओ टू एच हो गया। तो इस तरीके से ये जो है हमारा बना और ये हमारा टार्टोनिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया। टार्टोनिक एसिड का फॉर्मेशन हो गया। और ये हमारा जो है ये क्रॉस प्रोडक्ट बना, ये हमारा जो है कीटोन भी है और एल्डिहाइड भी है, यहाँ सी एच ओ भी है, ये भी है। तो इस तरीके से ये जो है हमारा इंटरमीडिएट प्रोडक्ट बना हुआ है बीच में, तो ये बना हुआ है। अब इसके बाद अगर हम इसका भी जो है हम ऑक्सीडेशन कराएं, ये जो बना है टार्टोनिक एसिड का ऑक्सीडेशन हम कराएं तो ये जो है हमारा ये होगा C O C O two H, यानी कि यहाँ से ये एच टू ओ रिमूव हो गया और ऑक्सीजन आके जुड़ गया है। तो एच टू ओ रिमूव हुआ और ऑक्सीजन आके जुड़ा तो यहाँ पर हो गया सी ओ। तो इस तरीके से ये मीजो ऑक्सैलिक एसिड का फॉर्मेशन हुआ।
ये एसिड का फॉर्मेशन हुआ। तब अब देखिए, अब यहाँ से अगर हम इसका डायरेक्ट ऑक्सीडेशन करा देते हैं, बीच में ऑक्सीडेशन इसका कराएँ, यहाँ से इस वाले का ऑक्सीडेशन कराएँ तो एच टू निकलेगा और वो जुड़ेगा। तो यहाँ पे हमारा जो है ये हो जाएगा C H two O H C O और C H two O H. अब इस तरीके से जो है इसी का फॉर्मेशन होगा। अब फिर यहाँ पे अगर हम कराना चाहेंगे तो एच टू ओ निकलेगा और जो है ऑक्सीजन आके जुड़ेगा, यहाँ से एच टू ओ निकलेगा, ऑक्सीजन आके जुड़ेगा। तो इस तरीके से जो है ये डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन का फॉर्मेशन हुआ, डाई हाइड्रोक्सी एसीटोन का फॉर्मेशन हुआ। तो ये जो है ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लिसरॉल हो गया। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट रिएक्शन की तरफ। ये जो है नेक्स्ट रिएक्शन हमारा डिहाइड्रेशन। देखिए, when heated alone or with potassium hydrogen sulphate, आप लिख सकते हैं when heated alone or, alone का मतलब खाली, उसमें कुछ नहीं मिलाना है। When heated alone or with potassium hydrogen sulphate, glycerol eliminates two molecule of water to form acrolein. अगर हम के एच एस ओ फोर के साथ इसको हम हीट करते हैं ग्लिसरॉल को, तो इससे एक्रोलीन का फॉर्मेशन होता है। तो रिएक्शन को देखते हैं, C H two O H, C H O H, ये C H two O H. अब इसका रिएक्शन होगा के एच एस ओ फोर के साथ, इसके साथ हीट करेंगे तो ये जो है C H two double bond C H और ये जो है हो जाएगा C H O plus two H two. तो ये जो है एक्रोलीन का फॉर्मेशन हो गया। तो कैसे रिएक्शन हुआ देखिए, यहाँ पे, यहाँ से यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एच टू ओ निकलेगा एक, और जो है यहाँ से ये एच टू ओ निकलेगा। यहाँ देखिए C H two double bond C H हो गया। अब यहाँ पर सी एच ओ चाहिए तो ये जो है इस तरीके से ये निकल गया। तो ये जो है सी ओ एच हो गया, सी एच टू हो गया, सी एच हो गया। तो इस तरीके से ये रिएक्शन होता है। अब इसके बाद इसके यूज की बात करते हैं कि इसका यूज कहाँ किया जाता है, ग्लिसरॉल का यूज जो है कहाँ किया जाता है, ट्राईहाइड्रिक अल्कोहल का यूज कहाँ किया जाता है। Glycerol is non toxic and excellent humi humectant.
ये जो है होमिसिटेंट है, कहने का मतलब जो है इसका उपयोग जो है स्नेहक के रूप में करते हैं। इसका उपयोग जो है हम स्नेहक के रूप में करते हैं। कहने का मतलब अगर हम त्वचा पे इसको लगा लें तो जो त्वचा रूखी हो जाती है वो जो है नहीं होती। तो glycerol is non toxic and excellent humectant. तो ये जो है होमिसिटेंट का कार्य करता है। इसका मतलब होता है, इसका मतलब ये होता है कि ये जो है स्नेहक का कार्य करता है। कहने का मतलब ये त्वचा को ड्राई नहीं होने देता। जैसे स्किन, ज़्यादातर ग्लिसरॉल का यूज जो है क्रीम में होता है, तो स्किन को ड्राई नहीं होने देता। तो अब इसके बाद इसका यूज कहाँ हो जाता है? It is used in bakery product. इसका यूज जो है बेकरी प्रोडक्ट में भी होता है। बेकरी यानी कि बिस्कुट और रोटी बनाने में भी इसका यूज होता है। हैंड लोशन, इसका यूज जो है हैंड लोशन में भी होता है। और वेनेसिंग क्रीम यानी कि जो मॉइस्चराइजिंग क्रीम होती है उसमें भी इसका यूज होता है। शेविंग सोप में भी इसका यूज होता है। टूथपेस्ट में भी इसका यूज होता है। Glycerol is used in production of plastic. Glycerol का यूज प्लास्टिक में भी होता है। सिंथेटिक फाइबर्स में होता है। सरफेस को कोटिंग करने में होता है। It is used in manufacture of explosive like dynamite and cordite. इसका यूज जो है एक्सप्लोसिव बनाने, विस्फोटक बनाने में भी इसका उपयोग होता है, जैसे डायनामाइट और कार्डाइट बनाने में भी इसका उपयोग होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.